हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव। हाँ, ये maths masti, maths masti नहीं, ये maths love आपका चैनल है। ये maths masti पर एक कम्युनिटी डाला था। आज मैं आपको ना बड़ा जबरदस्त बेसिक चीजें सिखा के जाऊंगा गणित में। आप कितना हो कमजोर विद्यार्थी हो और आप एकदम मतलब शुरुआत से भी सीखना चाहते हो, या आपके पास गणित का अच्छा नॉलेज है, इसमें मिस्टेक होता है और ये मिस्टेक आगे आप नहीं करेंगे। ये एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, टीचर, इन सब के एग्जाम में पूछे जाते हैं। चाहे आप बिहार एसएससी देने वाले हो उसमें भी पूछे जाते हैं इकाई अंक एक सवाल। इकाई अंक के सवाल हमेशा पूछे गए। और मैंने एक पोस्ट डाला था, क्या जरूरत पड़ गया मुझे इस बात को करने के लिए, बताने के लिए। देखिए, एक लाख बावन हजार वोट हुए। ये कम्युनिटी में मैं पोस्ट डालता हूं और छात्रों से जानना चाहता हूं कि इसका आंसर क्या होगा। तो मैंने डाला था, इसको पढ़ते हैं फैक्टोरियल 555, ये फैक्टोरियल का सिंबल है। तो फैक्टोरियल 555 में अंतिम अंक क्या होगा, इसका इकाई अंक क्या होगा। अब इसमें बच्चों ने जवाब दिया कि 5, और 5 जो जवाब दिया गया लगभग 84% लोगों ने दिया। और जानते हैं 0 दिया है 14% लोगों ने, और बस यही जवाब सही है। ये जो 84% जवाब जो है ना, ये गलत है। अब बताइए, इतनी बड़ी संख्या एक लाख बावन हजार वोट में लोगों को यह नहीं पता है। गणित तो सीखते हैं लेकिन गणित को जो बेसिक से नहीं समझने के कारण क्या होता है कि ऐसे सवाल में आप मिस्टेक करेंगे। दोस्तों आइए, आज हम आपको इकाई अंक के वो गजब गजब की रहस्यमयी चीजें बताते हैं कि आपको मजा आ जाएगा सीख के, और ऐसे सवाल को आप यूं ही चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। है तो चुटकी वाला चीज, लेकिन क्या है ना, एक बार पढ़ने की जरूरत है, एक बार सीखने की जरूरत है इनको। अब जरा देखिए, आपको बचपन से बताया गया है कि यूनिट डिजिट क्या होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई संख्या लिखा हुआ है, तो इसमें मैं आपसे पूछ दूं भाई कि इकाई अंक क्या होगा, तो आप कहेंगे सर इकाई तो यही तो है, बचपन से मुझे बताया गया है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, सर यही यही बात तो मुझे बताया गया है, ऐसे ही तो होता है। हाँ सर, इकाई अंक 7 है, तो इसका यूनिट डिजिट कितना हो गया, 7 हो गया। दोस्तों आपको पता है, अगर मान लीजिए कोई आपसे कह दे कि इतना को गुना करने पर, इतना को गुना करने पर इकाई अंक क्या होगा, इसको गुना मत कीजिएगा, इसको गुना मत कीजिएगा। इकाई अंक इसका 3 और इसका 7, तो 3 को गुना 7 से करिए, तीन सत्ते इक्कीस, लास्ट का इकाई अंक बस 1, यानी 21 में इकाई अंक 1 हो गया, तो 1 आपका इकाई अंक हो गया। दोस्तों अगर आपसे कोई पूछ दे कि जरा बताइए कि इसमें इकाई अंक क्या होगा, तो क्या आप उसे बता पाएंगे? हाँ बिल्कुल बता देंगे आप। इकाई अंक 9 लेंगे, 1 लेंगे और 7 लेंगे। 9 में 1 से गुना 9, नौ में सात से गुना तिरसठ, आपका इकाई अंक तीन हो गया। ये बात होता है ना, इकाई अंक आप जानते हैं। अब बड़ा इंटरेस्टिंग बात जान लीजिए कि कोई भी संख्या का पावर जीरो, एक, पांच और छह है तो ये कभी चेंज नहीं होता है, ये होता है नो चेंज, नो चेंज होता है। मैं आऊंगा उस बात पर भी कि उस सवाल का आंसर गलत कैसे है। बड़ा डीपली आप पंद्रह मिनट बीस मिनट अगर आप पढ़ते हैं ना, बहुत अच्छा नॉलेज आपको हो जाएगा इसके बारे में। जीरो एक पांच छह नो चेंज, इसका मतलब यह होता है कोई भी संख्या का इकाई अंक अगर जीरो है या एक है या पांच है यहां पर, तो इसका पावर कितना हो दे दीजिएगा, कभी चेंज नहीं होगा। दस का स्क्वायर एक सौ जीरो आ गया ना। सोचिए ये दस का क्यू भी कर लेता क्यू, तो दस का क्यू एक हजार होता है, इकाई अंक कौन हो गया जीरो। दस का क्यू एक हजार मतलब दस गुना दस गुना दस, इकाई अंक क्या हो गया जीरो। दोस्तों कभी भी आपने देखा होगा इक्कीस का स्क्वायर करके देखिए, इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर कितना चार सौ इकतालीस, एक रिपीट किया ना, एक फिर से आया ना, कौन कौन चेंज नहीं होता है जीरो एक पांच छह नो चेंज। अब देखिए किसी भी संख्या के अंतिम में पांच है, पांच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, इकाई अंक पांच हो गया। कोई भी संख्या के अंतिम में पांच है तो ये कभी चेंज नहीं होता है, अंतिम में पांच। किसी संख्या के अंतिम में छह है तो कितना हो पावर चढ़ा दीजिए, एक दो तीन कितना हो चढ़ा दीजिए। जैसे मान लीजिए कि सोलह है तो सोलह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन में छह आ गया। सोलह है, आप अगर सोलह ना लिख के आप अगर आप चाहते हैं कि यहां मैं कुछ और लिख दूं, छब्बीस लिख दूं, छब्बीस का स्क्वायर देखिए छह सौ छिहत्तर, फिर से छह रिपीट कर गया ना, छह का क्यू करके देखिए दो सौ सोलह, ये छह है, इसका क्यू करके देखिए दो सौ सोलह, इकाई अंक छह आएगा। तो याद रखिएगा जीरो के बाद एक होता है या पांच के बाद छह होता है, ये कभी चेंज नहीं होता है अगर इकाई स्थान पर है तो। जैसे अब अगर मैं आपको सिंपल एक सवाल दे दूं और कहूं कि जरा बताइए कि एक संख्या है इतना और इसका पावर मैंने अंठानवे दे दिया और इतना में मुझे बता दीजिए कि इकाई अंक क्या होगा। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आंख बंद करके इसका इकाई अंक छह होगा ये बात बता देना है, क्योंकि बेस का इकाई अंक अगर छह है, जीरो एक पांच छह में का कुछ भी है, ये कभी चेंज नहीं होगा। ये कलर नहीं दिख रहा था, ये कलर दिखेगा क्या? ये तो खुद कुछ दिख रहा है, व्हाइट ही ठीक है ना, ब्लैक ब्लैक तो ये खुद है, नहीं दिखेगा, है ना, आपको व्हाइट अच्छा दिखेगा। आइए देखिए तो जरा, अगर मैं आपसे कह दूं कि एक संख्या लिखा मैंने इतना और इसका पावर लिख दिया एक सौ तिरानवे।
और पूछा कि इतना में इकाई अंक क्या होगा जी, इसमें इकाई अंक क्या होगा, जानते हैं आप कह देंगे अरे सर ये क्या पूछे हैं, ये बच्चा वाला बात पूछे हैं, इकाई अंक पांच होगा और क्या, इकाई अंक पांच होगा। अगर बेस का इकाई अंक पांच है, जीरो है, एक है, छह है, ये कभी चेंज नहीं होता है। इस बात को आपने बसा लिया दिमाग में। अब आइए दोस्तों, जो हमारा मेन मुद्दा था, फैक्टोरियल एक का मतलब होता है एक, लेकिन फैक्टोरियल दो का मतलब होता है एक गुना दो यानी दो। फैक्टोरियल तीन का मतलब होता है एक से लेकर तीन तक की संख्या का गुना, तो कितना छह। फैक्टोरियल चार का मतलब होता है एक गुना दो गुना तीन गुना चार, यानी कितना हो जाएगा, देखो यहां तक तो छह, ये छह चके चौबीस, अब आगे चौबीस पचे होगा क्योंकि पांच तक गुना होगा। फैक्टोरियल का सिंबल ऐसे भी होता है दोस्तों, एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पांच, इस सब को गुना करेंगे, यहां तक हो गया चौबीस और चौबीस पचे एक सौ बीस, एकदम जीरो आना ही आना है। दोस्तों अब जरा क्या होगा कि इधर दो और चार सम संख्या है, ये पांच से गुना हुआ इसीलिए लास्ट में जीरो हो गया। कोई भी गुणनफल में ना सम संख्या के साथ अगर गुना में पांच आ रहा है तो अंतिम अंक जीरो जरूर आएगा। अब जैसे फैक्टोरियल छह, इसका मतलब एक से लेकर छह तक की संख्या को गुना करेंगे तो अंतिम अंक जीरो जरूर होगा। अब देखिए एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पांच गुना छह, गुना करके देखिए यहां तक चौबीस, चौबीस पचे एक सौ बीस, एक सौ बीस छक्के सात सौ बीस, बोलिए लास्ट में जीरो हुआ ना। लास्ट में जीरो इसलिए हो गया, लास्ट में जीरो इसलिए हो गया कि इसमें कहीं ना कहीं पांच से गुना हो गया। बात आए समझ में? अब दोस्तों तो क्या मैं अगर कहूं फैक्टोरियल सात में अंतिम अंक क्या होगा, फैक्टोरियल सात में अंतिम अंक क्या होगा, आप तुरंत कहेंगे सर ये तो बच्चा वाला बात पूछ लिए, अभी ये तो आप बताए हैं। फैक्टोरियल सात का मतलब है एक से लेकर सात तक के संख्या को गुना करेंगे तो इसमें सम संख्या के साथ पांच का भी गुना होगा तो अंतिम अंक सर जीरो होगा। और क्या, ये कोनो बड़ा बात नहीं है सर, बिल्कुल। और आप मुझे इस बात को आसान तरीके से समझा दिए सर, अब मैं गलती नहीं करूंगा। अब बताओ आप ही, फैक्टोरियल 121 में अगर कोई पूछ दे कि अंतिम का अंक क्या होगा, अंतिम अंक क्या होगा, तो आप क्या कहेंगे? क्या आप गलती से भी एक इसका आंसर करेंगे क्या? नहीं सर, इसका आंसर मैं जीरो कहूंगा। क्यों? एक से लेकर 121 तक के संख्या को गुना करूंगा, बहुत सारे सम संख्या होंगे और पांच का गुना होगा, जीरो वाला संख्या भी होगा दस बीस तीस, तो अंतिम में जीरो हो ही जाएगा, इसलिए जीरो होगा। लेकिन सीधा अगर फैक्टोरियल 121 और इतना में इसका पावर कुछ भी दे दे या 121 को तीन बार, चार बार, पांच बार कुछ भी लिख दे, 121 है इसका पावर तिरानवे लिख दे, सीधा 121 में तो एक के होगा, लेकिन इसमें भी यूनिट डिजिट यानी कि इकाई अंक, यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक क्या हो जाएगा जी, एक हो जाएगा। ये बात आए समझ में? अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, उस सवाल में आप अगर गलती कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगा। सुनिए, गलती नहीं करिएगा, गलती नहीं करिएगा, गलती नहीं करना है। यहां पर देखिए, अगर मैं लिख दूं कि फैक्टोरियल, ये मैंने लिखा था 555 लिखा था ना पिछले सवाल, जो सवाल मैंने पूछा था लोगों से, ये पूछा था, इसका क्या मतलब होता दोस्तों? ये फैक्टोरियल 555 मतलब एक गुना दो गुना तीन गुना चार गुना पांच गुना छह गुना सात गुना आठ गुना डॉट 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 डॉट, कहां तक मैं गुना करता, 555 तक की संख्या को गुना करता और इसमें बताता इकाई अंक। अब बताइए तो एक दूना दो, दो तिहाई छह, छह चौके चौबीस, चौबीस पचे एक सौ बीस। अब चाहे तो आप एक एक अंक ही लेके जाते, कोई दिक्कत नहीं, फिर भी यहां जीरो हो जाता। देखिए एक दूना दो तो दो तिहाई छह, छह चके चौबीस, चौबीस में चार लीजिए, चार पचे बीस, लास्ट में जीरो आया, जीरो में छह से जीरो, जीरो में सात से जीरो, जीरो में आठ से जीरो, जीरो में किसी से गुना करेंगे तो अंतिम डिजिट क्या होगा, जीरो होगा। तो आपका आंसर ऑप्शन बी होगा। इस मात्र चौदह प्रतिशत लोगों में है। ये खुला खुला जो होता है ये टेस्ट होता है, ओपन टेस्ट है ये जी, हाँ एकदम खुली परीक्षा है। कम्युनिटी में मैं पोस्ट कर देता हूं तो बीच बीच में आप लोग जवाब इसका देते रहिएगा ऐसे सवाल का। अब मात्र आप ये बात सीख गए ना तो आप तमाम विद्यार्थी के मात्र चौदह परसेंट में आते हैं आप, ये बात पक्का है। अब आ जाइए, मुझे एक बात बताइए, मैं एक सवाल देता हूं आपको और मैं कहता हूं कि जरा बताओ, फैक्टोरियल 125 है, ठीक है, इसका पावर कुछ भी दे दिया मैंने 343, और इसमें पूछा कि इकाई अंक क्या होगा, इसमें क्या पूछा, इकाई अंक। और एक सवाल और मैं देता हूं, एक सीधा लिखूंगा मैं 125 और इसका पावर कितना दूंगा मैं 343, और इतना मैं पूछूंगा कि इकाई अंक क्या होगा, इकाई अंक क्या होगा। क्या आप मुझे सच में बता पाएंगे, सच में बता पाएंगे? देखिए एक से लेकर 125 पावर कितना हो बड़ा संख्या क्यों ना है, कितना हो बड़ा संख्या क्यों ना है, अगर फैक्टोरियल 125 के पावर 343 है तो कोई बात नहीं है, ये एक से लेकर 125 तक जब अंदर ये होगा गुना तो इसके अंतिम में जीरो आएगा, और किसी भी संख्या का पावर जीरो होगा तो उसका पावर कुछ भी रहने पर इकाई अंक जीरो आएगा, वो चेंज नहीं होता है। कौन कौन डिजिट चेंज नहीं होता है? जीरो, एक, पांच, छह, नो चेंज। ये बहुत बड़ी संख्या आएगी, फैक्टोरियल 125 का मतलब एक से लेकर 125 तक के संख्या को गुना करोगे बहुत बड़ी संख्या आएगी, लेकिन उसके अंतिम में जीरो जरूर होगा, और उसके अंतिम में जीरो है तब पावर कुछ भी रहे जीरो आना ही है। अब इसमें बताइए पांच है तो इकाई अंक यहां पर पांच है तो इकाई अंक यहां पांच होगा, क्योंकि पावर कितना हो रहे, अगर जीरो एक पांच छह नो चेंज है तो ये कभी भी चेंज नहीं होगा। दोस्तों क्या आपको ये बेसिक चीजें समझ में आ गया? तो मुझे उम्मीद है कि कभी भी इस तरह के कोई भी सवाल आपसे कोई पूछ लेगा और कह देगा कि भाई इतना में इकाई अंक क्या होगा, इतना में यूनिट डिजिट, आप कहेंगे ए ये क्या पूछ दिए सर, ये क्या पूछ दिए, इसका तो आंसर सीधा छह होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब दोस्तों मैं एक सवाल के लिए आपको छोड़े जाता हूं, ठीक है। अब मैंने ये लिख दिया, अब मैं ये लिख देता हूं फैक्टोरियल 123, ठीक। ये सवाल का जवाब तो आप नहीं दे पाएंगे, अभी मैं कुछ बचा के लिखता हूं। फैक्टोरियल 126 और इसका पावर मैं लिख देता हूं फैक्टोरियल 12, ठीक। और इतना में आपको बताना है कि इकाई अंक, इकाई अंक क्या होगा। अगर आप मुझे बताएंगे मुझे बहुत खुशी होगी। और दोस्तों थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है इस सवाल में, ठीक है। बाकी मैं ना एक आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा देता हूं, ताकि मैं वहां क्वेश्चन कुछ भेजूं तो आप लोग प्रैक्टिस वहां पर करते रहें। विपिन सर पीडीएफ करके एक टेलीग्राम चैनल है, विपिन सर पीडीएफ, तो वहां पे जुड़ के आप वहां भी जाके इन चीजों को सीख सकते हैं, क्वेश्चन को लगा सकते हैं। मैं चाहता हूं कि मैं जो आपको पढ़ाऊं ना तो कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए भी दूं। और इसमें इकाई अंक में ना और सारी बातें हैं जो आपको पता हो गया कि जीरो एक पाँच छः ये तो चेंज नहीं होते हैं, बाकी जो डिजिट हैं दो तीन सात आठ ये सब चेंज होते हैं। तो कैसे चेंज होते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो अगली वीडियो में जरूर बताऊंगा। कमेंट जरूर करना, इसका आंसर बताना और बताना कि सर हाँ अगला पार्ट बना दीजिए। आधा आप सीख चुके हो, सिर्फ आधे में अटके हो और ये चीजें आप जान गए हैं ना, तो अगली वीडियो में मैं आपसे एक बात पूछना चाहूंगा और बड़ा मजा आएगा। नेक्स्ट पार्ट इसका जरूर लेके आऊंगा। अगर आपको सीखना है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा सर इसका दूसरा पार्ट बना दीजिए, तो पूरी तरह से इसका एकदम संपूर्ण ज्ञान हो जाएगा आपको यूनिट डिजिट का। पक्का मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.